पूर्णिया के निर्दलिय सांसद राजेस रंजन उर्फ पपू यादव को कथित लौरेंस बिस्नोई गैंग द्वारा बार भार धमकी दिये जाने के बाद पूर्णिया इस्थित उनके कार्याले अर्जुन भवन की सुरक्षा बढ़ा दी गई है पपू यादव के कार्याले के बाहर हाई सिक्योरिटी मसीन लगवाया गया है पपू यादव ने बीजेपी पर इसको लेकर निसाना साधा है और कहा है कि बीजेपी के कुछ लोग जातिय उनमात फैलाना चाहते हैं साथी सांसद ने खुद के लिए कड़ी सुरक्षा की को एक बार फिर लौरेंस बिस्नोई गैंग के नाम पर जान से मारने की धमकी मिली है इस बार उन्हें यह धमकी वाटसएप कॉल और मैसेज के जरिये पाकिस्तान से आई है खुद को गैंक्षटर लौरेंस बिस्नोई गैंग का सदस्य बताते हुए धमकी देने वाले ने 9 स दिसंबर से पहले कर देने की बात कही गई है धमकी देने वाले ने कहा है कि तुम पर मेरी नजर है 24 दिसंबर से पहले सरप्राइज मिल जाएगा लौरेंस भया ने तुम्हें कॉल किया था क्यों नहीं उठाया सांसद हो तो सांसद बन कर रहो तुमारी आउकात पता लग जाएगी वाट्सअप एकाउंट से धमकी देने वाले ने लिखा है कि तुम बहुत जल्द मरोगे सिद्धुम उसे वाला की तरह तुम भी मरोगे तुम्हें इतनी गोली मारेंगे खोपडी और हड़ी तक नहीं मिलेगी निकलो तुम घर से बाहर देखते हैं तुम कितने बड़े बाहु बली हो इससे पहले 13 नवंबर को पुर्णिया से निर्दलिय सांसत पपुयादब को स्पीट पोस्ट से धमकी मिली थी धमकी देने वाले ने खुद को गैंग्स्टर लॉरेंस बिस्नोई का दोस्त बताया था और कहा था कि 15 दिनों के अंदर उनके आवास अ सांसत के पीए मुहमत सादिक आलम के मुताबिक दिल्ली इस्थित पपुयादब के ओफिस में वाटसेप पर धमकी भरे मैसेज किये गए थे। दर्श नीज के लिए पूर्णिया से रोहित सिंग की रिपोर्ट